Hey guys welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एक gown का tutorial जो कि लॉन्ग gown है। black कलर का मैंने फैब्रिक लिया है, प्लेन फैब्रिक है और एक साइड देखिए रिजिड है थोड़ा और एक साइड ये जो है शाइनिंग साइड है। तो हम यहाँ शाइनिंग साइड को आगे रखेंगे। ये देखिए टॉप पार्ट जो है उसके लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एक लाइनिंग फैब्रिक। लाइनिंग फैब्रिक को इस तरह से दो लेयर्स में मैंने रख लिया है। ये भी black कलर का ही लाइनिंग फैब्रिक में यूज़ कर रही हूँ इसमें। यहाँ पर देखिए मैं एक मार्जिन लाइन सबसे पहले मार्क कर लूँगी और सिलाई का मार्जिन छोड़ के आधा इंच का एक और लाइन में इस मार्जिन लाइन के ऊपर मार्क कर लूँगी।
इस लाइन के बाद देखिए हम लोग मार्क करेंगे टोटल लेंथ जो हमारे टॉप पार्ट की है वो। यहाँ पे मैं 15 इंच ले रही हूँ। इस 15 इंच में इंक्लूडेड है हमारा शोल्डर साइड का जो सीविंग अलाउंस है वो। अब ये जो मार्क है इसको भी मैं एक्सटेंड कर लूँगी एक लाइन में और लाइन को मार्क करने के बाद यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे हमारे शोल्डर की और नेक की। शोल्डर का हाफ मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ और साथ ही मार्क कर रही हूँ नेक की विड्थ जो कि तीन इंच है। इसके बाद मैं आर्म होल के लिए मार्क करूँगी तो देखिए जो शोल्डर वाली लाइन है वहाँ से सात इंच नीचे मैं मार्क कर रही हूँ एक लाइन और इसी लाइन को मैं थोड़ा सा एक्सटेंड कर लूँगी आगे तक। अब इसी लाइन पे आगे साइड से देखिए सात इंच पे मैं यहाँ पे भी मार्क करूँगी, एक निशान लगाऊँगी और इस मार्क को जो ऊपर शोल्डर वाला मार्क है उससे मैं मैच कर लूँगी। मिला लेंगे इन दोनों मार्क को और इस मार्क के आधा इंच अंदर साइड में एक और मार्क लगाऊँगी और इसको भी मैं शोल्डर वाला मार्क जो है उसको मिला लूँगी उससे। फ्रंट साइड में हम डार्ट मार्क करेंगे तो उसके लिए उसकी लेंथ मार्क कर लेते हैं। डार्ट की लेंथ यहाँ पे मैं रख रही हूँ साढ़े दस इंच। साढ़े दस इंच पे मार्क करने के बाद यहाँ पर देखिए फ्रंट साइड से मैं जो भी आपका चेस्ट मेजरमेंट है उसका टेंथ पार्ट मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ। इस केस में मैं चार इंच पे मार्क कर रही हूँ और यहाँ पर भी उतने ही मार्क करके इन दोनों पॉइंट्स को हम मिला लेंगे। इसके बाद इस पॉइंट के दोनों साइड पे मैं दो दो सेंटीमीटर का मार्क करूँगी और इस मार्क को ऊपर वाला जो पॉइंट है जो हमने डार्ट पॉइंट लगाया है उससे इस तरह से मिला लूँगी। इसके बाद जो फिटिंग का मेजरमेंट है वो मैं मार्क कर लूँगी। चेस्ट का फोर्थ पार्ट में यहाँ पे मार्क कर रही हूँ, साथ में डेढ़ इंच का सेविंग अलाउंस। यहाँ पर देखिए जो डार्ट लाइन है उसको हटा कर मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ जो वेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट और साथ में डेढ़ इंच का सेविंग अलाउंस। ये दोनों पॉइंट जो मैंने मार्क किए हैं वेस्ट के लिए और चेस्ट के लिए, इन दोनों को मिला देंगे आपस में इस तरह से। ज्वाइन करने के बाद यहाँ पर हम नेक मार्क करेंगे। नेक की डेप्थ आपको अपने अकॉर्डिंग रख लेनी है, जितनी भी आप पहनने में कंफर्टेबल हो। यहाँ पे हम वी नेक मार्क कर रहे हैं तो डायरेक्ट जो हमने नेक विड्थ यहाँ पे मार्क की है उसको यहाँ नेक की जो लेंथ मार्क कर रहे हैं हम उससे हम मिला देंगे। इसके बाद मैं फ्रंट डार्ट मार्क कर रही हूँ। फ्रंट डार्ट में जो आगे वाला डार्ट है यहाँ पे एक लाइन मैंने मार्क की है और उसके राइट साइड पे दोनों साइड पे ना मैंने हाफ हाफ इंच के मार्क कर दिए हैं, मतलब टोटल एक इंच का ही डार्ट होगा फ्रंट वाला। आर्म होल कर्व जो है उसको मैं यहाँ पे मार्क कर लूँगी फ्रंट और बैक दोनों के।
यहाँ पे आर्म होल कर्व मार्क करने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ पर स्टार्टिंग में मैंने दो ही लेयर कपड़े की यूज़ की थी तो ये फ्रंट हमारा पैनल हो जाएगा। नेक की कटिंग इस तरह से हम कर लेंगे। नेक की कटिंग करने के बाद यहाँ पे मैंने आर्म होल वाले जो डार्ट है वो मार्क नहीं किए थे तो आर्म होल वाले डार्ट यहाँ पे मार्क कर लेते हैं हम। इस तरह से सीधी एक लाइन खींच लिए और लाइन मार्क करने के बाद मैंने यहाँ पे एक नॉच दे दिया ताकि जो आगे वाला डार्ट है वो पीछे वाले कपड़े पे भी ट्रांसफ़र हो जाए मार्क। यहाँ पर देखिए जो आगे हमने लाइन खींची है या डार्ट मार्क किए हैं, उसी को हम पीछे इस तरह से ट्रांसफ़र कर लेंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद यहाँ पे इनको हम स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। देखिए इस तरह से बीच वाली लाइन को मैं पकड़ूँगी, पिंच करूँगी कपड़े को और लाइन के ऊपर मैं सिलाई लगा दूँगी। देखिए इसको स्टिच करने के बाद बारी आती है बॉटम वाले पार्ट की। जो बॉटम वाला कपड़ा है उसको मैंने चार लेयर्स में इस तरह बिछा के रख रखा है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक मार्जिन लाइन में मार्क करूँगी, कपड़े को सीधा करने के लिए एक लाइन रहती है ये। तो यहाँ से हम मार्किंग स्टार्ट करेंगे। जो वॉइस का आपका फोर्थ पार्ट है मैं यहाँ पे मार्क कर लूँगी और उसके साथ ही जो टोटल लेंथ आपकी है वो यहाँ पे हमें मार्क कर लेना है, हमारे जो टॉप पार्ट है उसको हटा के। तो यहाँ पे मैंने टोटल लेंथ प्लस इसमें इंक्लूड कर लिया मैंने फोल्डिंग के लिए भी, तो वो यहाँ पे मैंने मार्क कर दिए। इस मार्क को हम एक्सटेंड कर लेंगे कपड़े के एंड तक। यहाँ पर देखिए अब ये जो दोनों पार्ट हैं जो हमने मार्क किए हमारे वेस्ट की मेजरमेंट और जो कपड़े के बॉटम में लेंथ गई है वहाँ तक हम इस तरह मार्क करके और इसे कट कर लेंगे। देखिए यहाँ पे हम कपड़े को स्ट्रेट कट कर ले रहे हैं, तो जो भी कर्व पार्ट है उसके लिए हम कपड़े को फिर से इस तरह से देखिए अंदर के साइड में फोल्ड कर रही हूँ और फोल्ड करने के बाद ये जो फोल्डेड पार्ट है वो जहाँ पर भी गिर रहा है कपड़े पे, यहाँ तक हम इसे फिर से कट कर लेंगे। तो ये थोड़ा सा कर्व हो जाएगा कपड़ा हमारा जो अभी स्ट्रेट है। और जैसा हम बॉटम साइड में कर रहे हैं वैसे ही हम रिपीट करके थोड़ा सा जो वेस्ट साइड है वहाँ पर भी हम इसी तरह से करेंगे। ये जो एक्सेस कपड़ा स्ट्रेट दिख रहा है इसको भी हम कर्व में थोड़ा सा कट कर लेंगे। यहाँ पर हम इसे कंप्लीट कर लेंगे बॉटम वाले पार्ट जो है उसको। अब वापस हम आते हैं टॉप सेक्शन की तरफ। तो जो भी हमने पैनल कट किए थे फ्रंट और बैक उसको हमने यहाँ पे कट करके और स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद अब बारी आती है जो हमारा मेन फैब्रिक है उसकी प्लीट्स बनाने का। तो इस तरह से जो हमारा लाइनिंग फैब्रिक का जितना भी हमने मटेरियल रेडी किया है उसको हम यहाँ पे रख लेंगे और उसके ऊपर हम फ्रंट साइड में देखिए इस तरह से प्लेट्स बनाना स्टार्ट कर देंगे। एक एक प्लेट को यहाँ पे हम पिन से अटैच करते जाएँगे बनाते हुए और बाद में इसको हम हाथ से सिलाई कर लेंगे। तो क्योंकि मेरे पास ड्रेस फॉर्म नहीं है इसलिए मैंने इसको इस तरह से रख के और प्लेट्स को मैं अरेंज कर रही हूँ। अगर आपके पास ड्रेस फॉर्म अवेलेबल है तो आप इसको उस पर लगा के और आसानी से अरेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बॉटम सेक्शन जो है मेरा कंप्लीट हो चुका है। बैक साइड में मैंने जिप के लिए जगह छोड़ी है। यहाँ पे इस तरह बैक साइड को रख के वेस्ट वाला जो पार्ट है उसको मैंने यहाँ रखा है और जो टॉप वाला पार्ट है उसको इस तरह वेस्ट पे मैं उल्टा कर दूंगी, उल्टा करके रख के और इसे हम स्टिच कर लेंगे, वेस्ट से अटैच कर लेंगे और इसमें जो जिप है वो अटैच कर देंगे।
जिप अटैच करने के लिए एक सेपरेट वीडियो हम अलग से देख लेंगे। यहाँ पर अभी हम सबसे पहले अटैच कर रहे हैं वेस्ट को। तो बॉटम और टॉप पार्ट की जो वेस्ट वाला एरिया उसको हम इस तरह से पिन अप कर लेंगे सबसे पहले, जो साइड सीम है उससे और मिडल वाले पार्ट से, और जो एंड्स हैं उनको भी यहाँ पर मैं पिन अप कर लूँगी ताकि सिलाई के दौरान कोई भी कपड़ा ऊपर या नीचे ना हो, जिससे सिलाई बिगड़ जाए। तो पूरा कंप्लीट करने के बाद जो फाइनल लुक है इस ड्रेस का वो इस तरह से आपको ये gown कैसे लगे मुझे कमेंट सेक्शन ज़रूर बताइए। Do like, share and subscribe to the channel.